दोस्तों, भारत में लॉकडाउन का सत्रह मई तक बढ़ाया गया है, जिसमें कि भारत में विभिन्न ज़िलों को अलग अलग जोन में बांटा गया है, रेड जोन, ओरेंज जोन और ग्रीन जोन में, जिसके अनुसार उसमें कुछ छूटें दी गई हैं, जिनके बारे में आज हम जानेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे रेड जोन की। रेड जोन में कोल्ड स्टोरेज को छूट दी गई है, कमर्शियल संस्थान को छूट दी गई है, प्राइवेट सिक्योरिटी को छूट दी गई है। इसके बाद रेड जोन में मीडिया कर्मियों को, I T sector को और कॉल सेंटर्स को भी छूट दी गई है। इसके बाद हम ओरेंज जोन की बात करें, ओरेंज जोन में बाइक के लिए छूट दी गई है, जिसमें दो लोग सवार हो सकते हैं। I T sector को, मीडिया कर्मी को छूट दी गई है। क्लिनिक खोलने की इजाज़त दी गई है, जिसमें कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा, ओ पी डी कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करें ओरेंज जोन में तो पेड टैक्सी भी चल सकेंगी, टैक्सी में सवारियों की इजाज़त भी होगी, लेकिन दो सवारियों की होगी। इसके ग्रीन जोन की बात करते हैं तो ग्रीन जोन में क्लिनिक खोलने की इजाज़त दी गई है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा, ओ पी डी कर सकते हैं। स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, जिम रेस्टोरेंट बंद रहेंगे, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे बंद रहेंगे। बात करें अगर हम ग्रीन जोन में तो पचास फीसदी बसें चल पाएंगी, जिसमें कि सिर्फ पचास फीसदी यात्री सवार होंगे। फैक्ट्रियाँ खुलने की इजाज़त दी गई है, दुकानें, छोटे उद्योग भी खुल पाएंगे। की बात करें ट्रांसपोर्ट भी खुल सकता है, लेकिन शर्तों के साथ खुलेगा। यानी कि इक्कीस दिन से जिन जोन में केस नहीं आए वो ग्रीन जोन होंगे। तीन सौ सात ग्रीन जोन है, मॉल सिनेमा नहीं खुलेंगे। लॉकडाउन के कुछ नियम हैं, जैसे शर्तों के साथ शराब की दुकानें खुल पाएंगी, ग्रीन जोन में पान की दुकानें खुलेंगी, पान की दुकान में छः फीट की दूरी रखनी होगी। इसके अलावा शादी में पचास लोग से ज़्यादा शामिल नहीं होंगे, शमशान में बीस से ज़्यादा और सार्वजनिक जगहों पर थूकने की पाबंदी होगी, जुर्माना लगेगा। उसके अलावा पब्लिक प्लेस पर मास्क पहनना ज़रूरी होगा, दफ्तर में पाँच लोग से ज़्यादा इकट्ठे नहीं होंगे, दफ्तर के बाहर मीटिंग नहीं होगी। तो ये सब लॉकडाउन के नियम भी रहेंगे जिनका पालन करना ज़रूरी होगा।